का मन नहीं है। हेलो गाइस गाइस आज का जो हमारा Video है, इस Video में हम आपके साथ कुछ ऐसे अर्निंग वाले कीवर्ड शेयर करने जा रहे हैं जिन कीवर्ड पे आपको ना तो ज़्यादा काम करना है और ना ही आपको कोई ज़्यादा मेहनत करनी है। आप लोगों को बस सिंपल से एक साइट बनानी है। ये आपकी एक Micro niche साइट होगी, उसके कुछ कीवर्ड मैं आपको अभी यहाँ पर इस Video के थ्रू दिखा दूंगा। ओके, उसकी कितनी भी डिटेल जो होगी, उसकी सीपीसी, ट्रैफिक वगैरह वगैरह जितनी भी डिटेल होगी वो सब मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद आपको सिर्फ एक Micro niche साइट बनानी होगी और उसके बाद जितने भी कीवर्ड्स जो मैं बताऊंगा उनको तो आपको कवर करना है, साथ में उससे रिलेटेड और भी कीवर्ड्स जो कि मैं आपको बता दूंगा कि कैसे आपको मिलेंगे, उनको अपने आर्टिकल के फॉर्म में कवर करके अपनी साइट पे पोस्ट करना है। ओके, बाद में आपका जो ये साइट होगा ये अलग-अलग कीवर्ड के लिए रैंक होगा, जिन कीवर्ड्स की ट्रैफिक काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छी सीपीसी है, जिससे आपको काफ़ी अच्छी अर्निंग भी मिलने वाली है। और सबसे पहली बात आपको मैं ये बता दूं, ये जो कीवर्ड है ये कोई ऐसा टेक्निकल या फिर कोई इन्फॉर्मेशन कीवर्ड नहीं है, ये जनरली सा एक कीवर्ड है। नॉर्मली ये कह लो कि बस सर्च होता है, इस पर ट्रैफिक आता है। लेकिन हाँ ये है कि अगर आप इस पर सही से काम करते हो तो आप इस पर ईजिली रैंक भी कर जाओगे, क्योंकि इतना कंपटीशन भी नहीं है। ओके, तो चलिए जानते हैं कौन से वो कीवर्ड्स हैं जिन पे आपको रैंक करना है। और जितने भी लोग अच्छे या फिर ये कह लो सही वे में काम करना चाहते हैं वही ये Video को देखें। जितने लोग केवल ऐसे आए हैं फर्जी, ठीक है, वो Video को स्किप कर सकते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मैं जो चीज़ बता रहा हूँ वो किसी गलत के हाथ में जाए। ओके, तो अगर आपका माइंडसेट है किसी वेबसाइट पे सही से काम करने का, तो आप ये Video देखो, जो कीवर्ड बता रहा हूँ उन पे काम कैसे करना है ये सीखो और फिर एक साइट तैयार करो और कुछ मंथ बाद अर्निंग करो। ओके, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो और कमेंट करके मुझे बताना कि जो मैंने कीवर्ड बताया है वो सही है या फिर नहीं। ओके, तो हमारा जो कीवर्ड है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो कीवर्ड आप देख सकते हो, I love you in Japanese. Okay, अब बहुत लोग सोच रहे होंगे ये कैसा कीवर्ड है। तो गाइस देखो, इस पूरे वर्ल्ड में कई तरीके के लोग होते हैं, ठीक है। तो लोग क्या सर्च कर रहे हैं ये ज़रूरी होता है। हम लोग ब्लॉगर्स हैं, हम लोगों को उन कीवर्ड्स को टारगेट करना होता है जिन पे ट्रैफिक है, जिनको लोग सर्च कर रहे हैं। अब यहाँ पर लोग I love you in Japanese search कर रहे हैं, क्योंकि लोगों को जापानीज़ में I love you कैसे लिखा जाता है ये मालूम करना है। ओके, तो आप लोग एक आर्टिकल इस पे कवर कर सकते हो जिसमें आप I love you in Japanese, इसमें तो आपको सिंपल से बस दो, मेरे ख्याल से सौ वर्ड में आप लिख लोगे, ठीक है। लेकिन आपको अपने आर्टिकल में कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बतानी है, ठीक है। I love you in Japanese में और भी चीज़ें, जैसे आप क्वाइट्स बता सकते हो, ठीक है, कुछ इन्फॉर्मेशन पर्पस के मतलब इन्फॉर्मेशन टाइप कुछ थॉट्स बता सकते हो, ठीक है, अपनी टिप्स शेयर कर सकते हो लव के रिगार्डिंग कि लव ऑफ क्या होता है वगैरह वगैरह चीज़ें, ये सब बता सकते हो, ठीक है। इससे क्या होगा कि आपका जो कंटेंट है ये एक यूनिक कंटेंट हो जाएगा। ओके, आप I love you in Japanese तो ईजिली एक आर्टिकल बना लो, या फिर मैं अभी आपको आर्टिकल दिखा भी दूंगा कुछ लोगों के। ओके, तो सबसे पहले आप कीवर्ड देख लो। ये जैसे कि पहला कीवर्ड है I love you in Japanese. Okay, इस पे टोटल 9000 की सर्च है, वो भी इंडिया में, जिसकी C P C zero point zero nine है। क्लिक आप देख सकते हो काफ़ी अच्छी है। ओके, अब यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारी साइट्स यहाँ पर रैंक कर रही हैं, जिनमें से अगर मैं बात करूँ तो काफ़ी साइट्स जो रैंक कर रही हैं वो इतनी खास नहीं है, उनको आप इजीली बीट कर सकते हो। ओके, आपको मैं कुछ आर्टिकल ओपन करके दिखा देता हूँ कि अपने आर्टिकल में इन्होंने क्या लिखा है, जिससे आपको आइडिया हो जाएगा, ठीक है। और सबसे पहले आप ये टूल बाय कर लो, क्योंकि ये टूल बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जिन्होंने अभी तक ये टूल बाय नहीं किया है तो उनसे मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ कि आप लोग ये टूल बाय करो। सबसे पहले आप टूल बाय करने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ का ये टूल है, आप इसे बाय करो, क्योंकि इसे बाय करोगे तो आप अपनी ब्लॉगिंग की जर्नी को और इजी बना सकते हो। तो सबसे पहले आप टूल बाय करो। ओके, मेरी बात मान लो, टूल को बाय कर लो, एक मंथ का एक्सेस लो, देखो समझो, उसके बाद अगर समझ में आए तो ठीक है, ना समझ में आए तो नेक्स्ट मंथ रिन्यू मत करना, छोड़ देना। ओके, तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये आर्टिकल मैं ओपन कर रहा हूँ, इस आर्टिकल में देख सकते हो इन्होंने I love you in Japanese के बारे में देखो, ठीक है, देखो इन्होंने क्या बताया अपनी tips, more way to share the love in Japanese. तो यहाँ पर देखो इन्होंने जापानीज़ के बारे में देखो बट कुछ आर्टिकल में लिखा है, इन्होंने अपने टिप्स शेयर की है। तो आप भी इनकी ये आर्टिकल से हेल्प ले करके अपना एक कंटेंट बना सकते हो, क्योंकि ये नंबर वन पे रैंक कर रहे हैं, ठीक है। How to say sexy in Japanese, तो ये भी कर सकते हो आप लोग, ठीक है। अलग अलग कीवर्ड को भी सर्च मतलब इस पर टारगेट कर सकते हो, how to say beauty in Japanese, how to say heart in Japanese, okay. या फिर आप लव के ऊपर अपनी एक टिप दे सकते हो कि लव के रिगार्डिंग क्या क्या चीज़ें हैं, कैसे क्या, ठीक है। तो ये पहला कीवर्ड है जिसमें मैंने आपको कंटेंट दिखा दिया आपको क्या करना है। और आप लोग गूगल पे सर्च करके केवल आप आइडिया ले लो दूसरे आर्टिकल से, ओके, क्योंकि आपको ट्रैफिक लाना है यहाँ पर, आपको यहाँ पर कोई ऐसा कुछ काम नहीं, आपको कोई मतलब कुछ वो लॉन्ग टर्म इसे रन नहीं करना, आपको बस ट्रैफिक लाना है, अर्निंग करना है। जहाँ पर ये साइट आपको अर्निंग देने लगेगी, आपके माइंड से सब चीज़ निकल जाएगा कैसे क्या, आपको बस ट्रैफिक लाना है। तो ट्रैफिक लाने के लिए बस आप अपने मेन कीवर्ड को फोकस करो, उसमें और क्या ऐड कर सकते हो ये फोकस करो, दूसरे ब्लॉग से आइडिया लो। ओके, तो पहला कीवर्ड आपने देख लिया, दूसरा कीवर्ड भी इसी तरह है, I love you in Spanish, ठीक है। स्पेनिश में देख सकते हो, इसमें भी बाईस की डिफिकल्टी है, इसे आप इग्नोर करो। आप ट्रैफिक देख सकते हो कितना अच्छा है, सीपीसी कितना अच्छा है, क्लिक भी बहुत अच्छा है, और यूनाइटेड स्टेट में इसे और भी ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। ओके, इसमें भी काफ़ी सारे ब्लॉग्स रैंक कर रहे हैं। आप इनसे आइडिया ले करके देख सकते हो कि इन्होंने क्या टारगेट किया है, वही चीज़ आप भी टारगेट करो। ओके, दूसरा है, तीसरा है I love you in French. Okay, इसी में भी आप देख सकते हो तीस हज़ार का सर्च है, सीपीसी बहुत अच्छी है, जिसे आप इजीली टारगेट कर सकते हो। इसके बाद जो चौथा कीवर्ड है वो है I love you in Korea. Okay, तो यहाँ पर देख सकते हो सर्च बढ़ती ही जा रही है। यहाँ पर देख सकते हो सर्च डे बाय डे हर मंथ बढ़ रही है, क्योंकि लोग आजकल थोड़े को ये सोचते हैं ना कि उनको कुछ अलग चीज़ें मिले, कुछ अलग चीज़ ट्राई करते हैं, ठीक है। तो वो अपने पार्टनर को आई लव यू एक नॉर्मल जो उनकी डेली लैंग्वेज होती है उसमें तो बता बोलते ही बोलते हैं, साथ में वो सोचते हैं कि कुछ अलग भी इंटरेस्टिंग किया जाए, तो वो लोग ऐसे कीवर्ड को सर्च करते हैं और इसी वजह से इस पर काफ़ी अच्छा ट्रैफिक है। तो आई लव यू कोरिया को तो आपको सबसे पहले टारगेट करना चाहिए क्योंकि इस पर कीवर्ड डिफिकल्टी पाँच की है। अब जिस अगर आपको कंटेंट की प्रॉब्लम हो रही है तो आप कंटेंट आइडिया यहाँ से निकाल सकते हो। ये सारे ब्लॉग हैं जिनसे आप आइडिया ले सकते हो कि कैसे क्या शेयर करना है अपने आर्टिकल में। ओके, आप एक बार यहाँ पर सीख जाओगे। ये देखो विकी हाउ एक साइट है जो कि मेरे ख्याल से देखो how to say I love you in Korea, तो इन्होंने तो देखो बिल्कुल सिंपल वे में बता दिया, बाकी इन्फोग्राफी और वगैरह वगैरह इन्होंने शेयर कर दिया। तो आप भी अपने टिप्स शेयर कर सकते हो अपने, अगर आपको कुछ नॉलेज है, ठीक है, कि कैसे किसी को मतलब प्रपोज करे वगैरह वगैरह चीज़ें, तो आप अपनी चीज़ें शेयर कर सकते हो आर्टिकल में। और ये आपके कीवर्ड से मैच कीवर्ड होगा, मतलब मैच कीवर्ड टॉपिक होगा जिस पे गूगल और भी ज़्यादा आपको वैल्यू देगा। ओके, तो आपको ऐसे ही ये चार कीवर्ड टारगेट कर लेने हैं। बाकी इसके अलावा अगर मैं गूगल पे सर्च करके दिखाऊं आई लव यू इन, इसके अलावा आप देख सकते हो I love you in French, I love you in Hindi, Japanese, Tamil, German, Marathi, सब में सर्च किया जाता है। आप इस तरह जितने भी कीवर्ड्स हैं उन सभी कीवर्ड्स को एक लिस्ट बना लो जिन पे काफ़ी अच्छा ट्रैफिक है, जिन पे काफ़ी अच्छी सीपीसी है। फिर एक साइट बनाओ जिसमें आप आई लव यू इन अलग अलग लैंग्वेज, अलग अलग कंट्री लैंग्वेज को कीवर्ड को टारगेट करके अलग अलग आर्टिकल बना लो। और जब गूगल ये देखेगा कि आप पर्टिकुलर एक चीज़ पे ही आप अपनी वेबसाइट बनाए हो और आपने अलग अलग लैंग्वेज में शेयर किया है, तो फिर वो आपकी साइट को रैंक करा देगा। और अगर ना भी रैंक कराए तो आप बैकलिंक ले लोगे अगर आने वाले कुछ मंथ के अंदर, तब तो गूगल आपको तुरंत ही रैंक करा देगा और फिर आपकी वेबसाइट पे ट्रैफिक आने लगेगा और वही ट्रैफिक आपको काफ़ी अच्छी अर्निंग भी देगा। ओके, तो आप अपनी एक ये माइक्रो नीश साइट बना सकते हो, काफ़ी अच्छी अर्निंग कर सकते हो। ये मत सोचो कि एक ऐसा कंटेंट है, एक ब्लॉगर को कभी भी ये चीज़ नहीं सोचना चाहिए कि कंटेंट कैसा है, उसे बस ट्रैफिक सीपीसी इससे मतलब होना चाहिए कि कितना ट्रैफिक है, कितनी सीपीसी है। ओके, तो आप ध्यान रखो इस चीज़ का और इस चीज़ पे काम करो।